हाई फ्रेंज, वेलकम बाग वाग चानल, मैं हूँ अच्छला बर्मा और आज की हमारी रेसिपी है चीज परांथा, जो आपिसली कफी क्विक रेसिपी है, क्योंकि इसके लिए आपको खली दो इंग्रेडियन्स चाहिए, एक तो आपको डो बनाना है, और दूसरा आपको च हम नॉर्मल प्रांथे बनाने के लिए डो बनाते हैं, वैसी हम नॉर्मल डो बनाएंगे, ना बहुत ज्यादा हाड ना बहुत ज्यादा पतला, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, और डो बनाना शुरू करेंगे, और अब हम डालेंगे थोड़ा साल्ट, एराउंड हाफ टी स्पूम, थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे, और डो को अच्छे से नीट कर लेंगे, तो डो बन किया है, और अब हम 20 मिनट्स तक रेश्च करने के लिए रख देते हैं, और यहाँ पर हमारे पास है ग्रेटेड मॉजरिला चीज, तो यह चीज मैंने एक परांथे के लिए ग्रेट करिये, 200 ग्राम्स मॉजरिला चीज को मैंने 5 पोशिंस में डिवाइट किया था, तो एराउंड यह 40 ग्राम्स चीज है, और चीज परांथा कुक करने के लिए हमें चाहिए मेल्टेट बटर, अब चाहे तो इसको ओल में भी कुक कर सकते हैं, या फिर घी में, सम रेड़ चिली फ्लेक्स, इसकी जगह आप थोड़ा सा रेड़ चिली पाउडर भी यूज कर सकते हैं, ओर इगेनो, सम सॉल्ट, और ब्लाक पेपर पाउडर, तो आईए अब रांथा बनाना स्टार्ट करते हैं, थोड़ी से आटे का हम पोश्चन लेंगे और एक बॉल बनाएंगे, पाम से प्रेस करेंगे, थोड़ा सा सूखा आटर लगाएंगे, और रोलिंग पेंच से थोड़ा सा फ्लाट करेंगे, तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा फ्लाट किया है, और अब हम इसमें चीज डालेंगे, उपर से स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट, ब्लाक पेपर, ओर इगेनो, और चिली फ्लेक्स, और अब इसको सारी साइट से अच्छे से बंद कर देंगे, जिससे चीज बाहर ना निकले, फिंगर से प्रेस करेंगे, जिससे चीज अच्छे से स्प्रेड हो जाए, जैसे हम नॉर्मल स्टॉक प्रांठा बनाते हैं, थोड़ा से हलके हाथों से करें, जिससे प्रांठा फटे ना, और अब थोड़ा से ड्राइ आटा लगाएंगे, और फिर दुबारा रोलिंग पिंच से इसको फ्लाट करेंगे, हमें प्रांठा बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, थोड़ा से प्रांठा मोटा ही रहना चाहिए, तो आईए अब इसको सेख लेते हैं, तवा को थोड़ा से गरम करेंगे, और इसके उपर प्रांठा रख देंगे, एक साइट से थोड़ा से कुक करेंगे, अब देख सकते हैं, यहाँ पर बबल्स बनने स्टार्ट हो गए हैं, और अब हम इसकी साइट चेंज करेंगे, तो यह साइट थोड़ी से कुक हो गई है, और अब हम इस पर बटर लगा लेते हैं, अब देख सकते हैं, प्रांठा यहाँ पर फूलना स्टार्ट हो गया है, तो अब इसकी साइट चेंज कर लेते हैं, इस साइट पर भी थोड़ा सा बटर लगाएंगे, और प्रांठी की साइट चेंज करते हुए, और साइट से प्रांठा प्रेस करते हुए, इसको कुक करेंगे, तो चीज प्रांठा कुक हो गया है, और आईए अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं, थोड़ा सा कट कर लेते हैं, मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कितना चीज ही है, तो अगर आपको यह रेसीपी अच्छी लगी, तो आप भी ट्राइ कीजिए रेसीपी अपने घर पर और शियर कीजिए अपने व्यूज मेरे साथ, मेरे चानल को सब्सक्राइब करने के लिए इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, थैंक्स पर वाचिंग,